आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक हम लोग कैसे करें वो भी फ्री में और सबसे पहले ज़रूरी यह है कि यहां पर ना आपका बैंक काम करेगा ना आपको पैसे मिलेंगे ना कहीं डीमेट एकाउंट खोल सकते हैं या किसी भी तरह का फाइनाशल ट्रेंजेक्शन जो पैन कार्ड से लिंक है वो बिल्कुल नहीं कर पाओगे बहुत सारे लोग यूटूब भाई है जिनका एट सेंस पैन कार्ड से लिंक है अगर आपने अभी तक लिंक नहीं कराया होगा तो सारे का यह काम खराब हो जाएगा पर अच्छी बात क्या है देखिए सबसे पहले यह गौर्ण्मेंट ऑफ इंडिया इसको फ्री में कर रही थी बाद में इसमें चार्जे लगाने लगी और 31 मार् और पैन सब कैपिटल में लिखिएगा यू आईडी फिर वहां पर इस पेस दीजिएगा इस पेस के बाद आपको अपने आधार कार्ड का नंबर डालने के बाद फिर आपको अपने पैन कार्ड का नंबर डालना है और उसको सेंड कर देना है 56768 56161 पे यह दोनों में से ज आप इस नंबर के द्वारा सेंड कर सके चाहे आप यू आईडी के ऑफिशल पॉर्टल पर चले जाएगा जहां पर आपको इंकम टैक्स की पेज़ पर रीडाइड कर दिया जाएगा और रीडाइड करने के बाद में वहां पर आपको अपने पैन कार्ड नंबर को डालना ह पर डेट वर्थ को डालना है अधार कार्ड को डालना है कैप्चा कोड आएगा उसको फिल किजेगा लिंक अधार किजेगा आपका ट्रांजेक्शन सक्सेस्फुल हो जाएगा अब बात करते हैं अधार काड पैन कार्ड फ्री में कैसे लिंक हो जितने लोग नहीं बना रहे तो उनका कोई भी अलग से ट्रांजेक्शन या कोई भी अलग से चार्ज नहीं लगने वाला है आप नहीं भी लिंक कराओगे और चेक भी करना चाहते हो तो उसी पोटल पे चेक स्टेटस पे चले जाएगा आपका पैसा नहीं लगने वाला है अगर जानकारी अच्छी